भारत को लेकर पाकिस्तान की तरफ से लगातार कोई ना कोई नापाक साजिश रची जाती रहती है। लगातार पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान इस बात की फिराक में रहता है कि भारत को किस तरह नुकसान पहुंचाया जाए। फिर पाकिस्तान के नापाक मंसूबे भले ही नाकाम होते रहें, लेकिन इस तरह की साजिश रचने से पाकिस्तान कभी भी बाज नहीं आता और एक बार फिर पाकिस्तान घुसपैठ की फिराक में है। जम्मू-कश्मीर के डीजीपी रश्मि रंजन स्वैन के मुताबिक LOC के पार मौजूद लॉन्च पैड पर करीब 60 से 70 सक्रिय आतंकी भारत में घुसपैठ की फिराक में है। इसके साथ ही स्वैन ने बताया कि पाकिस्तान की क्षमता दिन प्रतिदिन कम हो रही है, लेकिन इसके बावजूद ये देश जम्मू-कश्मीर में लोगों और सामग्री को भेजने से बाज नहीं आ रहा। जम्मू-कश्मीर पुलिस और अपराध जांच विभाग का दोहरा कार्यभार संभाल रहे स्वैन ने इंटरव्यू में कहा कि सुरक्षा सलाहकारों के साथ बैठकों में हम आमतौर पर यह बात सामने आई है कि प्रतिद्वंदी या दुश्मन ने भारतीय सीमा के अंदर लोगों और सामग्री भेजने पर लगाम नहीं लगाई। सीमा से सटे इलाके में ड्रोन के जरिए इस तरह की गतिविधियों को अंजाम देना अब भी जारी है। हालांकि पाकिस्तान की तरफ से आ रहे सामान को आमतौर पर भारत में सेना आसानी से पकड़ लेती है, पाकिस्तान के मंसूबों को नाकाम कर देती है, लेकिन बावजूद इसके सीमा पार से भारत में घुसपैठ और सामान भेजने की कोशिशें जारी हैं। ऐसे में पाकिस्तान की तरफ से होने वाली घुसपैठ को नाकाम करने के लिए सेना भी पूरी तरह से तैयार खड़ी है। जम्मू-कश्मीर के डीजीपी ने बताया कि एक समय में 5 या 6 के ग्रुप में 60 से 70 लोग मौके की तलाश में बैठे रहते हैं, लेकिन इनको रोकने के लिए भारत ने पूरे इंतजाम किए। सेना, अर्धसैनिक बलों, जम्मू-कश्मीर पुलिस के बीच इसको लेकर तालमेल किया गया। इसके साथ ही ड्रोन के जरिए भी सामान भेजने की फिराक में पाकिस्तान रहता है। ड्रोन के जरिए आतंकवादी हथियार, गोला बारूद, विस्फोटक, नकदी, मादक पदार्थों की तस्करी करते हैं। हालांकि डीजीपी रश्मि रंजन स्वैन का कहना है कि इस खतरे से निपटने के लिए भारत अब पहले से ज्यादा बेहतर स्थिति में है और ड्रोन एक्टिविटी पर भी लगातार नजर रखी जा रही है।